नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने के लिए मिलेंगे सुबह से लेकर शाम तक की सारी की सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार BREAKING NEWS हेडलाइन के रूप में। जी हां दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और आपका शेयर ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तो उसके बाद जो छोटा सा नन्हा सा घंटी का बेल आइकन है उसे भी जरूर दबाएं ताकि आपको आगे भी ऐसे और वीडियो देखने के लिए मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सभी बड़ी खबरों के बारे में जान लेते हैं। तो आज की पहली बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है, भारत के राफेल और अपाचे से पाकिस्तान एयरफोर्स के उड़े होश, कहा कि अगर युद्ध हुआ तो हम हार जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय सेना को मिले 280 किलोमीटर की रफ्तार और 16 एंटी टैंक मिसाइल छोड़ने की क्षमता वाले हमलावर अपाचे हेलीकॉप्टर के बाद अब लड़ाकू विमान राफेल ने पाकिस्तान के होश उड़ा दिए। फ्रांस में जिस वक्त रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह राफेल को रिसीव करने में जुटे थे, दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और सेना प्रमुख कमर जावेद बाजवा ने चीन में जम्मू कश्मीर के मसले पर दोनों देशों के बीच पैदा हुए तनाव का हवाला देकर मदद मांगने में जुटे हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ ही आपको बता दें कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने भी इमरान खान को इत्तला कर दिया है कि युद्ध की स्थिति में अपने अत्याधुनिक हथियारों के दम पर भारत भारी पड़ सकता है और वहीं पाकिस्तान अपाचे और राफेल को देखते हुए सदमे में पहुंच चुका। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही कि जियो ने दिवाली पर दिया है झटका, दूसरे नेटवर्क पर बात करने के लिए देने होंगे पैसे, करना होगा अलग रिचार्ज। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस जियो ने अपने ग्राहकों को बड़ा झटका देते हुए कॉलिंग के लिए पैसे लेने का ऐलान कर दिया है। जियो के ग्राहकों को अब फोन पर बात करने के लिए पैसे देने होंगे। जियो के एक बयान के मुताबिक जियो के ग्राहकों को किसी दूसरी कंपनी के नेटवर्क पर कॉल करने के लिए प्रति मिनट छह पैसे देने होंगे। हालांकि जियो से जियो के नेटवर्क पर कॉल करने के लिए आपको किसी भी तरह का चार्ज नहीं देना होगा, ये पहले की तरह ही बिल्कुल फ्री रहेगा। लेकिन अगर आप किसी भी अन्य नेटवर्क पर कॉल करते हो, जैसे कि आइडिया, वोडाफोन, एयरटेल पर कॉल करते हो, तो आपको प्रति मिनट छह पैसे के हिसाब से देने होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यहाँ पर जियो ने जो है जारी किए हैं दस रुपए से लेकर सौ रुपए तक के प्लान। जी हाँ दोस्तों, दस रुपए में आपको एक सौ चौबीस मिनट मिलेगी, साथ ही एक जीबी डेटा मिलेगा। इसी के साथ ही बीस रुपए के रिचार्ज पर आपको दो सौ उनचास मिनट, साथ ही दो जीबी फ्री डेटा मिलेगा। और वहीं पचास रुपए के रिचार्ज पर छह सौ छप्पन मिनट और पाँच जीबी डेटा फ्री मिलेगा। और वहीं सौ रुपए के रिचार्ज पर तेरह सौ बासठ मिनट और दस जीबी डेटा जो है वो फ्री मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, जियो ने जो है अपने ग्राहकों को दिवाली पर यह बड़ा झटका दे दिया है। इसी के साथ दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि उद्धव ठाकरे का वादा है दस रुपए में देंगे खाने की थाली, किसानों का पूरा कर्ज माफ कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने प्रदेश की जनता से वादा किया है कि वह मुंबई समेत पूरे महाराष्ट्र में महज दस रुपए की कीमत में बेहतरीन पेट पर खाने की थाली मुहैया करवाएंगे। उद्धव ठाकरे ने मंगलवार को मुंबई में शिवसेना की रैली में जनता से वादों की झड़ी लगा दी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि शिवसेना सुप्रीमो ने सरकारी तिजोरी से आम जनता को सस्ता खाना और वहीं सस्ती बिजली देने का वादा करते हुए लगे हाथ ही महाराष्ट्र के कर्ज तले दबे लाखों किसानों का पूरा का पूरा कर्ज माफ करने की घोषणा भी कर दी। जी हाँ दोस्तों, उद्धव ठाकरे ने कहा है कि हमारी सरकार आने पर दस रुपए में खाने की थाली मुहैया करवाई जाएगी और हमारी सरकार किसानों का पूरी तरह से कर्ज भी माफ कर देगी। इसी के साथ दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि पीओके से कश्मीर आए परिवारों के लिए मोदी सरकार का बड़ा ऐलान है, हर फैमिली को मिलेंगे इतने लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, दिवाली से पहले केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा तोहफा देते हुए उनका महंगाई भत्ता बढ़ाए जाने के साथ ही मोदी सरकार ने विस्थापित कश्मीरी परिवारों जो पीओके से कश्मीर आए थे और उसके बाद जो कश्मीर से क्षेत्र से बाहर बस गए थे उनको भी बड़ा तोहफा दिया है। जी हाँ दोस्तों, सरकार ने ऐसे हर परिवार को साढ़े पाँच लाख रुपए देने का फैसला किया है और दोस्तों मोदी सरकार के इस फैसले से करीब पाँच हज़ार तीन सौ परिवारों को इसका सीधा लाभ मिलेगा और हर परिवार को साढ़े पाँच साढ़े पाँच लाख रुपए जो है उन्हें दिए जाएंगे आर्थिक सहायता के रूप में। इसी के साथ दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि रेलवे की नई सुविधा है, अब सामान चोरी होने पर चलती ट्रेन में इस ऐप से कर सकेंगे एफआईआर दर्ज। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भारत सरकार करोड़ों रेल यात्रियों की बड़ी परेशानी को आसान करने जा रही है। मामला यात्रियों और उनके सामान की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, इसीलिए खबर आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, रेलवे की इस नई सुविधा के जरिए आप चलती ट्रेन में जो है चोरी और स्नैचिंग की वारदात होने पर एफआईआर दर्ज करा सकेंगे और 10 अक्टूबर से इस सुविधा जो है ग्राहकों को मिलनी शुरू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जीआरपी के इसके लिए एक खास ऐप तैयार किया है। जी हाँ दोस्तों, इस ऐप के माध्यम से जो है आप तुरंत ही एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं और आपकी एफआईआर पर जो है तुरंत ही कार्रवाई की जाएगी और रेलवे ने सभी यात्रियों को यह बड़ा तोहफा दे दिया है। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही कि पाकिस्तान में अघोषित तख्ता पलट है, अर्थशास्त्र और विदेश नीति पर सेना ले रही है फैसले। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि पाकिस्तान के सत्ता प्रतिष्ठानों में सेना की दखल कोई नई बात नहीं है। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान में करीब आधे समय तक वहां पर सेना का ही शासन रहा था और पाकिस्तान की सेना को जब भी नागरिक सरकार से चुनौती मिलती दिखती है तो उसे लगता है कि उसके रसूख और प्रभाव में कमी आई तो उसका तख्ता पलट कर देती है। पाकिस्तान की नागरिक सरकारें कभी सेना के दबाव से मुक्त नहीं हो पाई हैं। जी हां दोस्तों, इसी प्रकार सेना प्रमुख जनरल बाजवा के कार्यकाल का विस्तार भी इसी से जोड़कर देखा जा रहा है। बाजवा का सेवाकाल तीन साल के लिए और बढ़ा दिया गया। वह अब नवंबर 2022 में रिटायर होंगे और इमरान खान को चुना हुआ नहीं बल्कि सेलेक्टेड प्रधानमंत्री माना जा रहा है। और हाल ही में तथा प्रधानमंत्री इमरान खान की सरकार का तख्ता पलट करने की वहां पर जो नीतियां हैं वो तेज हो चुकी हैं। जी हाँ दोस्तों, जल्दी आने वाले दिनों में जो है पाकिस्तान की सरकार का तख्ता पलट होते हुए देखा जा सकता है। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि राजस्थान सरकार ने स्कूल में मोबाइल के इस्तेमाल पर लगाई है रोक। जी हां दोस्तों, राजस्थान सरकार ने सरकारी स्कूलों में शिक्षकों और छात्रों के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर रोक लगा दिया और राज्य के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि राज्य सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें स्कूलों में शिक्षकों और छात्रों के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर रोक लगाने की बात कही है और यह आदेश सत्ताईस अक्टूबर से लागू हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि लगातार शिकायतें मिल रही थी कि शिक्षक क्लास में मोबाइल फोन बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तथा इन्हीं शिकायतों को संज्ञान में लेते हुए प्रदेश के शिक्षा विभाग ने सर्कुलर जारी कर दिया। विभाग ने यह भी कहा है कि तथा मोबाइल के इस्तेमाल पर रोक के बावजूद यदि कोई शिक्षक अपनी कक्षा में मोबाइल इस्तेमाल करते हुए अगर दिखाई देता है तो उस पर बड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि रेलवे ट्रैक पर गंदगी फैलाना पड़ सकता है महंगा, छत्तीस लोगों से पंद्रह हजार वसूले गए हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि वेस्टर्न रेलवे के मुंबई डिवीजन में ट्रैक पर शौच करने और गंदगी फैलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने का अभियान शुरू किया गया। इस अभियान के तहत अब तक छत्तीस लोगों, लोगों पर कार्रवाई की जा चुकी है। इन लोगों से ट्रैक पर गंदगी फैलाने के जुर्माने में लगभग पंद्रह हजार रुपए का इनसे जुर्माना वसूला गया। वहीं दोस्तों रेलवे जो है सीसीटीवी कैमरे लगाकर निगरानी रखने की कोशिश भी कर रही है। साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय रेलवे ने दो अक्टूबर से ही पूरे देश भर में स्वच्छ भारत अभियान शुरू कर दिया। इसके तहत एक तरफ जहाँ रेलवे स्टेशन और उसके आसपास के हिस्सों पर साफ सफाई के अभियान पर जोर दिया जा रहा है, तो वहीं गंदगी फैलाने वाले लोगों पर बड़ी कार्रवाई की जा रही है, साथ ही उनसे मोटा जुर्माना भी वसूला जा रहा है। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि मास्क नहीं अब नाक में लगाएँ छोटा फिल्टर तथा घुसने नहीं देगा प्रदूषण के हानिकारक तत्व। जी हाँ दोस्तों, दुनिया भर में तथा अपनी तकनीक का लोहा मनवा रहे आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिकों के बाद अब रिसर्च ऑफिसर ने एक ऐसा अनोखा नाक का फिल्टर बनाया है जो कि बैक्टीरिया और वायु प्रदूषण से बचाव करेगा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल असली नाक की तरह ही ये फिल्टर काम करेगा और बारीक से बारीक कण को भी नाक में घुसने नहीं देगा। इसे लगाकर आसानी से बात की जा सकती है और मास्क की तरह जो है सांस लेने में कोई बाधा भी नहीं होगी और नाक के अंदर कोई भी प्रदूषण हानिकारक तत्व है उसे भी जाने से रोका जा सकेगा। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि प्याज और टमाटर के बाद अब आलू के दाम छू रहे हैं आसमान, ये है बड़ी वजह। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि सामान्य से अधिक बारिश और मानसून के देरी से लौटने से आलू किसानों के साथ ही उपभोक्ताओं की मुश्किलें भी बढ़ सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, प्याज और टमाटर की महँगाई से हल्काना उपभोक्ताओं को अब जो है जल्दी आलू की परेशानी से भी का भी सामना करना पड़ सकता है। बारिश की वजह से आलू की बुआई में लगभग एक महीने की देरी हो चुकी है। इससे बाजार में नया आलू के पहुँचने में देरी हो सकती है और इसके चलते उत्पाद और बाजारों में पूरी तरह से आलू में महँगाई का रुख देखा जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल जैसे राज्य आलू के उत्पादन के लिए मशहूर हैं और जाने जाते हैं, लेकिन इस बार इन राज्यों में भी जो है तथा आलू की बुआई काफ़ी देरी से की गई, जिससे पूरे भारत में आने वाले दिनों में आलू के भाव जो है और भी ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद जताई गई। इसी के साथ दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, मानसून अपडेट निकल कर आ रही है कि मौसम विभाग ने तथा कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की, साथ ही अलर्ट भी किया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि मौसम विभाग ने ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश के तटीय इलाकों, तेलंगाना, कर्नाटक के कई इलाकों में भारी बारिश की संभावना जताई है। इन इलाकों के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी कर दिया। जी हाँ दोस्तों, मौसम विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ओडिशा, महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, गोवा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु के कुछ इलाकों में तेज हवाओं के साथ ही बारिश की संभावना, कुछ जगहों पर बिजली गिरने की घटनाएँ भी देखी जा सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, इन राज्यों में अगर आप भी रहते हो तो थोड़ा सा सतर्क और सावधान जरूर रहिएगा। इसी के साथ ही दोस्तों बड़ी खबर अपडेट निकलकर आ रही है कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में फिर कटौती है, यह है आज की नई रेट। जी हाँ दोस्तों, पेट्रोल और डीजल के दामों में एक बार फिर से कटौती कर दी गई। इन कटौती के बाद पेट्रोल का भाव दिल्ली, कोलकाता और मुंबई और चेन्नई में पाँच पैसे प्रति लीटर कम हो गया। तो वहीं और वहीं डीजल की बात करें तो चारों महानगरों में एक दिन पहले के मुकाबले ही छह पैसे प्रति लीटर का भाव जो है मिलने लगा है। बता दें कि दोस्तों एक दिन पहले पेट्रोल और डीजल के भाव स्थिर बने हुए थे। जी हाँ दोस्तों, इंडियन ऑयल की वेबसाइट के मुताबिक दिल्ली में एक लीटर पेट्रोल के भाव तिहत्तर रुपये और चौवन पैसे प्रति लीटर है। तो वहीं डीजल की बात करें तो छियासठ रुपये और पचहत्तर पैसे प्रति लीटर है। जी हाँ, इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर बड़ी खबर अपडेट निकल कर आ रही है कि देश भर में लागू हो गए एक समान घटा हुआ ट्रैफिक नियम उल्लंघन का जुर्माना। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि नए मोटर व्हीकल एक्ट को लागू हुए करीब करीब एक महीना बीत चुका है और इस दौरान पाँच राज्य, जी हाँ दोस्तों, गुजरात, उत्तराखंड, केरल, कर्नाटक और असम में अपने अपने राज्यों में जो है जुर्माने की रकम काफी ज्यादा घटा दी। जी हाँ दोस्तों, जिसके चलते केंद्र सरकार की चिंता काफी ज्यादा बढ़ गई। जी हाँ दोस्तों, देश के पाँच राज्य हैं गुजरात, उत्तराखंड, केरल, कर्नाटक, असम।
इसमें जो जुर्माना पहले केंद्र सरकार ने जो जुर्माना तय किया था ट्रैफिक नियम को लेकर उसे घटा दिया। यहाँ दोस्तों, जिस तरीके से हेलमेट ना पहनने पर जो है केंद्र सरकार की तरफ से जुर्माना एक हजार रुपए तय किया गया था, लेकिन दोस्तों इन राज्यों में घटाकर उसे सौ से दो सौ रुपए कर दिया। वहीं दोस्तों आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस ना होने पर पांच हजार रुपए जुर्माना लिया जाता है नए नियमों के मुताबिक, लेकिन इन राज्यों में जो है मात्र चार सौ से पांच सौ रुपए लिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इन पांचों ही राज्यों में जो है ट्रैफिक के काफी ज्यादा नियम जो है जुर्माने की राशि घटा दी गई, जिसके बाद केंद्र सरकार पर लगातार दबाव पड़ रहा है कि केंद्र सरकार जो है पूरे देश में जो है एक समान ट्रैफिक के नियम करे और एक समान जो है चालान किया जाए। जी हाँ दोस्तों, आने वाले कुछ ही दिनों में जो और भी ऐसे कई राज्य हैं जो अपनी इस लिमिट को घटाने के लिए विचार कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, कई राज्य सरकार ऐसा करने के लिए स्वतंत्र है और सूत्रों की माने तो केंद्र सरकार जो है पूरे देश में ट्रैफिक नियम उल्लंघन को लेकर जो है इन नियमों को घटाने के ऊपर भी विचार करने लगे। जी हाँ दोस्तों, आप एक से डेढ़ महीने के अंदर ही जो है पूरे देश में जो है ट्रैफिक के नियमों का जो चालान बढ़ा है उसे घटता हुआ देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि गुजरात सरकार की ओर से जुर्माना राशि रकम जो है काफी ज्यादा कम करने के बाद ही कई ऐसे और राज्य हैं जहां पर जुर्माने की राशि घटाई जा रही है। इसी को देखते हुए केंद्र सरकार ने ऐलान किया है कि वो जल्दी इसे यानी कि जुर्माने की राशि को जो है पूरे देश में एक समान बना देगा। यानी अब आपको जो है जुर्माने की टेंशन नहीं है दोस्तों, आने वाले दिनों में जुर्माने की राशि जो है काफी ज्यादा कम होने वाली है। दोस्तों ये थी आज दिन भर की बड़ी खबरें, बड़ी अपडेट, मुख्य समाचार। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो पर लाइक करें, शेयर करें, साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल बटन पर जाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तो बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको आगे भी ऐसी और खबरें देखने के लिए मिलती रहें। जय हिंद, धन्यवाद।